स्वागत है आपका the Activist में। अभी हम पटना के उत्तरी मंदिरी मंदिरी सरस्वती भवन अखिल भारतीय पिछड़ा वर्ग संघ के कार्यालय में मौजूद हैं। यहाँ पर कार्यकारी समिति की बैठक हुई है। आगामी 26 तारीख को एक बहुत बड़ा कार्यक्रम जो रायपुर में होने वाला है, उस संबंध में यहाँ पर बैठक में बातचीत हुई है। इस संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे।
इसमें मेन है कि हम लोग एक छत्तीसगढ़ में राज्य स्तरीय प्रशिक्षण शिविर और प्रतिनिधि सम्मेलन रखा है वहाँ पर। तो उसमें हम लोग एक एजेंडा तैयार किए हैं जो प्रधानमंत्री
जो हुआ है, किस बिंदुओं पे चर्चा हुआ है, क्या कुछ कार्यक्रम है जिसको लेकर के आज बैठक हुआ है?
हम लोग का छत्तीसगढ़ में अखिल भारतीय पिछड़ा वसंत का राज्य स्तरीय और डेलीगेट कॉन्फ्रेंस वहाँ, उसमें हम लोगों को, हम लोगों ने आज चौदह सूत्री प्रस्तावों को पारित किया है और वो चौदह सूत्री प्रस्ताव हमारे जो वहाँ सम्मेलन हो रहा है छत्तीसगढ़ रायपुर में, उसमें उसमें पारित होगी और पारित होने के बाद उसका ज्ञापन हम लोग प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और विभिन्न राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं उनको सौंपेगी ज्ञापन। और हम लोगों ने विचार किया है कि उसको क्रियान्वयन के लिए सिक्स मंथ का हम टाइम दें। और
क्या मांग है जो चौदह सूत्री मांग आप बोल रहे हैं, क्या प्रमुख मांगे हैं?
उसमें कि आबादी के अनुसार पिछड़े अति पिछड़े को बावन प्रतिशत आरक्षण तत्काल दिया जाए और उस जिस प्रकार से आपने
बावन प्रतिशत, अभी तो तीस प्रतिशत सत्ताईस है, तो इसको बढ़ाना चाहते हैं।
बावन प्रतिशत, सत्ताईस प्रतिशत है। हम्म।
तो अभी तो गणना जो होनी है, जातिगत गणना, उसके बाद ही पता चल पाएगा कि जनसंख्या कितनी हुई है, उसी के आधार पर मिलेगा।
हाँ,
तो उससे पहले ही मांग
ऐसा है कि जातिगत जनगणना और आरक्षण दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। जातिगत जनगणना केंद्रीय सरकार बोल दी कि मेरा नीतिगत फैसला हम नहीं कराएंगे तो मत कराइए, लेकिन मंडल कमीशन जो बहाल हुआ था 340 आर्टिकल्स के अंदर में, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर से वो अंदर अंतर्गत वो बहाली की गई थी और उनका रिपोर्ट है कि हम बावन प्रतिशत हैं पूरे इंडिया में। हालांकि हाँ, और ऐसे 1931 के जो जाति जनगणना जो अंग्रेज़ के समय में की गई थी उसके अनुसार भी हम लोग बावन प्रतिशत उस समय थे।
मंडल कमीशन के अनुसार।
आज हमारी आबादी अबाउट सिक्सटी परसेंट है, लेकिन किसी साजिश के तहत जातिगत जनगणना जो केंद्रीय स्तर पर होना था, जिसके लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार के केंद्रीय गृह मंत्री तत्कालीन राजनाथ सिंह ने अनाउंसमेंट भी किए थे कि हम जाति जनगणना करूंगा और सिर्फ पिछड़े वर्गों का ही नहीं करूंगा बल्कि अगड़ी जातियों का भी करूंगा, क्योंकि अगड़ी जातियों में भी कौन जातियां आगे ज़्यादा बढ़ गई हैं और कौन जातियां पिछड़ गई हैं, इसका भी पता चलना चाहिए।